प्रतियोगी परीक्षा और भर्ती में किसी भी गड़बड़ी पर अब बड़ा एक्शन होगा। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। सरकार ने प्रतियोगी परीक्षा में गड़बड़ी और इरेगुलरिटी से सख्ती से निपटने के लिए प्रोविजन लोक परीक्षा बिल 2024 सोमवार को लोकसभा में पेश किया। बिल में परीक्षाओं से जुड़ी सभी जानकारी दी गई है। इरेगुलरिटी से संबंधित अपराध के लिए अधिकतम 10 साल तक की जेल और एक करोड़ रुपए का जुर्माना भी प्रोविजन में दिया गया है। केंद्र मंत्रिमंडल ने हाल ही में इस बिल को मंजूरी दी थी। इससे पहले बजट सत्र की शुरुआत पर गत 31 जनवरी को संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा था कि सरकार परीक्षाओं में होने वाली गड़बड़ी को लेकर युवाओं की चिंता से अवगत है। इस दिशा में सख्ती लाने के लिए नए कानून भी बनाए जाएंगे। नकल पर नए कानून में किन बातों की जिक्र किया गया है, चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले यहाँ एक केंद्र कानून होगा। इसके दायरे में संयुक्त प्रवेश परीक्षा और केंद्र विश्वविद्यालय में दाखिल करने के लिए होने वाली परीक्षा भी शामिल है। पिछले पांच साल में राज्यों में paperleak के कितने मामले सामने आए हैं? हरियाणा दो, राजस्थान सात, गुजरात तीन, महाराष्ट्र दो, कर्नाटका दो, उत्तराखंड चार, यूपी एक, मध्य प्रदेश पांच, तेलंगाना पांच, असम एक, बिहार तीन। इन सभी राज्यों में सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं। परीक्षा में दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने वाले मामले के दोषी पाने वाले संबंध से व्यक्ति को तीन साल की सजा भी मिलेगी। इसे बढ़कर पांच साल भी किया जा सकता है। दस लाख का जुर्माना भी लगाया जाएगा। छात्रों के साथ फर्जी website पर फर्जी केंद्र के जरिए परीक्षा कराने और नौकरी देने वाले आदि फर्जीवाड़े पर भी इसके दायरे में आने वाले हैं। यदि paperleak और नकल में परीक्षा कराने वाली एजेंसी भी शामिल पाई जाएगी तो परीक्षा का पूरा खर्चा वसूला जाएगा। इनमें UPSC, SSC, railway booking, JEE, NEET जैसे सभी कंप्यूटर आधारित परीक्षा शामिल होंगी। बिल के अनुसार paperleak से जुड़ी सभी जांच पुलिस के द्वारा की जाएगी। सरकार के पास जांच किसी भी समय केंद्र एजेंसी को सौंपने का पूरा अधिकार होगा। परीक्षाओं के लिए आईआईटी सिस्टम और अधिक तरीके से मजबूत किया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।